स्वागत है आपका करंट अफेयर विद Akarsh में। आज के यानी 22 अक्टूबर 2023 के करंट अफेयर को जानेंगे। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर वन, देश का सबसे ऊंचा तिरंगा कहाँ फहराया गया? सही आंसर है option number A, Amritsar. Amritsar में देश का सबसे ऊंचा तिरंगा फहराया गया। इस तिरंगे को सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने फहराया था। तिरंगे की ऊंचाई 418 फीट है। क्वेश्चन नंबर टू, बहुपक्षीय नौसेना अभ्यास मिलन 2024 का आयोजन कहाँ होगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Visakhapatnam. Visakhapatnam में बहुपक्षीय नौसेना अभ्यास मिलन 2024 का आयोजन होगा। ये आयोजन 19 फरवरी से 27 फरवरी 2024 को किया जाएगा। अब तक सबसे ज़्यादा 50 से अधिक देशों को इस युद्धाभ्यास में आमंत्रित किया गया। क्वेश्चन नंबर थ्री, इसरो के गगनयान कार्यक्रम के लिए डिजाइन किए गए टेस्ट व्हीकल डी वन यानी टी वी डी वन ने कहां पर सफलतापूर्वक उड़ान भरी? सही आंसर है option number C, Andhra Pradesh. Andhra Pradesh के श्रीहरिकोटा से इसरो के गगनयान कार्यक्रम के लिए डिजाइन किए गए टेस्ट व्हीकल डी वन का सफलतापूर्वक टेस्ट किया गया। क्वेश्चन नंबर फोर, आरबीआई ने किसे सोनाटा फाइनेंस के अधिग्रहण के लिए मंजूरी दी? इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, Kotak Mahindra bank. RBI ने कोटक महिंद्रा बैंक को सोनाटा फाइनेंस के अधिग्रहण के लिए मंजूरी दी। सोनाटा फाइनेंस बैंक एक माइक्रो फाइनेंसिंग बैंक है। क्वेश्चन नंबर फाइव, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य के दूसरे सबसे लंबे फ्लाईओवर श्रद्धांजलि का उद्घाटन किया? सही आंसर है option number C, Assam. Assam के मुख्यमंत्री हेमंता बिस्वा शर्मा ने राज्य के दूसरे सबसे लंबे फ्लाईओवर श्रद्धांजलि का उद्घाटन किया। इसकी लंबाई 2.28 किलोमीटर है, बजट 316 करोड़ रुपए। ये मात्र 60 दिनों में तैयार किया गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स, आरबीआई ने कहां पर उप कार्यालय का उद्घाटन किया? सही आंसर है option number C, Itanagar. Arunachal Pradesh की राजधानी ईटानगर में आरबीआई ने अपना उप कार्यालय का उद्घाटन किया। इस कार्यालय का उद्घाटन deputy governor Michael Debabrata Patra ने किया। क्वेश्चन नंबर सेवन, ई प्रिक्स 2024 के दूसरे संस्करण की मेजबानी कौन करेगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Hyderabad. Hyderabad E prix 2024 के दूसरे संस्करण का आयोजन करेगा। इसका आयोजन 10 फरवरी 2024 को किया जाएगा। ई प्रिक्स 2024 में भारतीय ड्राइवर जेहान दारूवाला अपना डेब्यू करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर एट, किस राज्य के धोर्डो गांव को यूएनडब्ल्यूटीओ के सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव 2023 से सम्मानित किया गया?
सही आंसर है option number C, Gujarat. Gujarat के धोर्डो गांव को यूएनडब्ल्यूटीओ ने सर्वश्रेष्ठ गांव 2023 से सम्मानित किया। यूएनडब्ल्यूटीओ का full form United Nation World Tourism Organisation है। इसमें चौवन गांवों में से एक गुजरात के गांव धोर्डो को भी शामिल किया गया। इसकी स्थापना 1946 में हुई और मुख्यालय मैड्रिड, स्पेन में है। क्वेश्चन नंबर नाइन, किस राज्य के राज्यपाल ने दुर्गा भारत सम्मान पुरस्कार प्रदान किए? सही आंसर है option number A, Paschim Bengal. Paschim Bengal के राज्यपाल सी वी आनंद बोस ने दुर्गा सम्मान, दुर्गा भारत सम्मान पुरस्कार प्रदान किए और इनकी तस्वीर है। क्वेश्चन नंबर टेन, गूगल ने भारत में ऑनलाइन वित्तीय धोखाधड़ी से लड़ने के लिए किस प्रोग्राम को लॉन्च किया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, D, DG Kavach. Google ने डीजी कवच को लॉन्च किया है भारत में ऑनलाइन वित्तीय धोखाधड़ी से लड़ने के लिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन, स्थिरता रिपोर्टिंग में योगदान के लिए किसको संयुक्त राष्ट्र पुरस्कार मिला? सही आंसर है option number D, ICAI. ICAI को स्थिरता रिपोर्टिंग के लिए योगदान के लिए यूएन संयुक्त राष्ट्र का पुरस्कार मिला। इसका full form United of Chartered Accountants of India है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, पेंटागन 2023 की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश 2030 तक 1000 से अधिक परमाणु हथियार बना लेगा? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चीन। पेंटागन की रिपोर्ट के अनुसार 2023, 2030 तक 1000 परमाणु हथियार तथा 2035 तक 1500 परमाणु हथियार चीन बना लेगा। पेंटागन अमेरिका का रक्षा विभाग है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, राष्ट्रीय पुलिस स्मृति दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 21 अक्टूबर। हर साल 21 अक्टूबर को राष्ट्रीय पुलिस स्मृति दिवस मनाया जाता है। यह दिवस कारगिल में शहीद हुए, लद्दाख में शहीद हुए पुलिस कर्मियों के सम्मान में मनाया जाता है, जो उन्नीस सौ उनसठ में चीन द्वारा अपहरण कर लिया गए थे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, यूके में आयोजित कैम्ब्रिज गश्ती सैन्य अभियान 2023 में स्वर्ण पदक किसने जीता? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, भारतीय सेना। भारतीय सेना ने यूके में आयोजित कैम्ब्रिज गश्ती अभ्यास 2023 में स्वर्ण पदक जीता। गोरखा राइफल ने पांच में से तीन पदक जीते। इसे मिलिट्री पेट्रोलिंग का ओलंपिक भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, विश्व सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है?
सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 20 अक्टूबर। हर साल 20 अक्टूबर को यह दिवस मनाया जाता है। इस साल की इसकी थीम सतत विकास लक्ष्यों के लिए निगरानी के लिए संयुक्त सांकेतिक ढांचे को संयुक्त राष्ट्र संकेत के साथ संरेखित करना है और राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 29 जून को मनाया जाता है। चलिए आ जाते हैं आज के यानी 22 अक्टूबर के इतिहास की ओर। 1680 में मेवाड़ के राजा महाराणा राजा सिंह का निधन हुआ। सत्रह सौ छियानबे में पेशवा माधवराव द्वितीय ने आत्महत्या की। अठारह सौ सड़सठ में नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ कोलंबिया की आधारशिला रखी गई। अठारह सौ सत्तावन में अर्जेंटीना के पहले टेलीग्राफिक कनेक्शन की शुरुआत की गई थी। अठारह सौ तिरासी में न्यूयॉर्क में ओपेरा हाउस का उद्घाटन हुआ था। 1900 में भारत के प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी अशफाक उल्ला खां का जन्म हुआ। उन्नीस सौ सैंतीस में प्रसिद्ध हिंदी और उर्दू फिल्म अभिनेता कादर खान का जन्म हुआ। उन्नीस सौ तिरालीस में द्वितीय विश्व युद्ध रॉयल एयरफोर्स ने कैंसल जर्मनी पर धावा बोल दिया, जिसमें दस हजार मारे गए और डेढ़ लाख बेघर हो गए। उन्नीस सौ तिरपन में फ्रांस से लाओस को स्वतंत्रता मिली। 1960 में फ्रांस से माली को स्वतंत्रता मिली। उन्नीस सौ बासठ में भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना भाखड़ा नांगल राष्ट्र को समर्पित किया गया। 2007 में चीनी राष्ट्रपति हू जिंताओ को लगातार दूसरी बार सत्तारूढ़ कम्युनिस्ट पार्टी की कमान मिली। 2008 में इसरो ने भारत के पहले चंद्रयान मिशन चंद्रयान वन का प्रक्षेपण किया। इस मिशन में चंद्रमा पर पानी होने का पता चला था। 2014 में माइकल जेहाफ बीडायो ने ओटावा में कनाडा के सांसद पर संसद पर हमला किया, जिसमें एक सैनिक की मौत हो गई और तीन अन्य घायल हो गए। 2016 में भारत ने कबड्डी विश्व कप जीता। Thank you very much. अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।